विएस डिफेंस एकडमी के यूटूब चैनल पे मैं विकरम ठाकूर आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ, दोस्तों आज हम उपस्तित हुए हैं MP पुलिस भरती परिक्षा के बॉइस कट अफ को लेकर, पिछली बार हमने गल्स का कट अफ आपके सा भी व्यक्ति होंगे, जो बार-बार ये कमेंट करेंगे, इतना नहीं जाएगा, उतना नहीं जाएगा, तो देखें, कमेंट करने वाले लोग कमेंट करते हैं, हम NC जी जो भी ध्यान न दे, अगर आपके इतने नंबर आ रहे हैं, तो आप फिजिकल जरूर तयार करें, बाल में फिजिकल के लिए बुलाना चाहते हैं, आप कहीं भी तयारी करें, पर आप तयारी शुरू करें, ऐसा ना हो, कि रिजल्ट आजा और छे-सात दिन बचे और आपको लगे, और यार मेरा केसी हो गया, अब मैं क्या करूं, तो आठ दिन में आपका कोई भी स्टेमना नही बना पाएगा, आठ दिन के बाद जब आपका फिजिकल होगा, तो आपका रिजल्ट आपके सामने पेले आ चुका होगा, कि आप असफल है, तो इसलिए आप पहले से फिजिकल की तयारी करें, तो आज हमरे साथ जो पैनल है, पैनल में सबसे जादा अनुभवी जो है, हमर सबसे पहले मैं जनरल की कट ओफ की बात करता हूं, अनारक्षित वर्गे के, तो मैं सबसे पहले वहाप सर से मैं पूछना चाहूंगा, सर इस बार कट ओफ कैसा क्या रहेगा जनरल के फिजिकल का, धन्यवाद सर, सभी का सौगत करता हूं, और आपको बताना चाहूंगा, क जैसा की अभी अक्सर हम सारे चेनल्स के दुआरे जो कॉटल उप लिस्तट लारी की जारी रही है उसको भी हमने देखा और जितने भी चेनल्स जो review ले रहे हैं ऑग्जाब सेंटर के भार उनके review भी हम सभी review देखते हैं तकि हमें पताबढ़ाए कि क्या चल रहा है पुरे मद्ध्य प्रदेश में एक्जाम जितने सेंटर वे चल रही है वहां से किस तरह के नंबर बच्चों के आ रहे हैं और मेरा एक लंबा अनुभा भी कहता है लगब मुझे 22 परशों का अनुभा हुए खास तरह पुलीस और समस्पेक्टर के एक्जाम के उसमें और मैंने देखा है कि जैसे साल दर साल लगातार हर साल बच्चों का जो फिजिकल लेवल है वो लो होता जा रहा है जितने स्ट्रॉंग बच्चे 98-99 में हुआ करते थे उनको बस किसी कोचिंग आप सकते ही पड़ती थी फिजिकल के लिए वह आते थे और दोड़ में ताकत नहीं मास फिश्य में ताकत नहीं हाड और लंक्स इतना एक्टिव नहीं है कहने कि खान पान और सभी चुझों का बहुत फर्क इन चीजों पर पड़ रहा है तो मेरा मानना है कि फिजिकल का लेवल यदि बच्चों का कम हुआ है तो मेंटल लेवल स्ट्रॉंग ह है तो दिमा की शक्ति बढ़ गई अब दिवा की शक्ति बढ़े गई तो हम मान की चलें 2017 के हम देखें कि 2017 का जो आरख्षक का कट ओफ था जनरल के टेगरी के जनरल के टेगरी का तो कि पर हम वोट पर लिख कर इसको नहीं बता रहे हैं हमारी वोइस को ठीक से सुने लिख आपके ताँ 70.50 70.50 जिनके नंबर थे उन लोगों को फिजिकल के बुडा लिए गया था और 70.52 जिनका था उनने फिजिकल उनको फाइनली सेलेक्शन कर दिया गया था जिन लोगोंने फिजिकल पास किया उनका सेलेक्शन हो गया अब हम बात कर रहे हैं कि 2022 में क्या रहेगा और 2022 में क्या रहेगा इसके लिए मैं बताना चाहूंगा कि जिसे मेरे बीच में बहुत अनुभावी शिक्षक हैं संदीप सोलंकी सर और ठाकुर सर दोनों बताएं कि क्या पेपर का लेवल आप देखेंगे कि हर शिफ्ट में पेपर अलग अलग आ रहा है जिसे आठ जन्वरी के फर्स्ट शिफ्ट के पहले पेपर की अगर मैं बात करूँ तो उसका लेवल लो था शाम की शिफ्ट में लेवल थोड़ा सा मोडरिट कर दिया गया उसके बाद में हर शिफ्ट में जितना मैंने नॉर्मलाइजेशन को समझा है देखें नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया केसे होती है यह तो हम नहीं जानते बट जितना मुझे आइडिया है सर अगर आपका पेपर हाट शिफ्ट में हुआ है तो आपके फिर नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ जाते ह हैं तो मेरा आप सभी लोगों से यह अनुर्द है कि अगर मान लिजे कि आपका टफ शिफ्ट में पेपर आया होगा तो आपका इसकोर कमी हुआ होगा और अगर आपका इसकोर लगभग 60, 55 या 65 भी है तो आप लोगों को फिजिकल की तैयारी कर देना चाहिए चालू क्यू पाएगा कि आप आठ से दस दिन में अपना फीजिकल तैयार कर ले और थोड़ा सा जानकारी देंगे हमारे ठाकुर सर सर बताइएगा जीके का लेवल इस बार अब जो देख रहे हैं जीके और साइंस का लेवल तो साइंस का लेवल उसने थोड़ा जरूर हाड किया है पादप से कोशन मना है थोड़ा हाड इस बार भी लेवल है किसी शिफ्ट में सिंपल है किसी शिफ्ट में टफ है जीके का पोर्शन भी अगर लेवल तो बढ़ाया है और एक और चीज़े के दो साल से कोरोना चल रहा है बेरुजगारी की दर्भी भारत में बढ़ रही है मांसिक रूप से भी बच्चा परेशान है घरवाले के रहे कि नहीं अब तो तु शहर से वापस यहीं आजा यहीं तैयारी कर ले हम तुझे पैस हुआ है और बेरोजगारी दर बहुत बड़ी है तो चिंता ही बड़ी फिजिक उसके लिए और जब दो साल तक लोगडाउन रा क्लासेस ने जल पाई तो जो अपने भारत की सबसे अच्छी कोचिंग क्लासेस हैं उन लोगों ने ओनलाइन क्लासेस भी स्टार्ट की और कोचिंग बढ़ता है लेकिन हो सकता है उसको बहुत कम में अच्छा पेकेज मिल गया तो बच्चे पढ़नी पाएं तो कुछ नहीं कह सकते बस मेरा इतना मानना है कि यदि आपके नंबर पिछले वर्ष 2017 में जो एक एक्जाम हुई है उसके आसपास है जैसे सामाननी का 70.50 पे फिजिकल के लिए बुलाए गया 70.50 पे फिजिकल करने में कुछ नहीं जाता है फिजिकल करेंगे हम तुमारे सहत में सुधार होगा और कहिना कि यदि हमारा रिटन कौलिफाई हो गया तो जो अभी से प्रेक्टिस हम करे रहेंगे वो डेफिनेटली कौलिफाई करने मददगार होगी यदि हम बैठे रहे कि पता नहीं क्या होगा क्या होगा और फिर एकदम आपका नाम आया तो नहीं कर पाऊगे तो मेरा मानना है कि आपको फिजिकल स्टाट करना चाहिए सतर पैसाट वाले भी कर दें सामानी में और जिसे अपन एडब्लियोस सामानी पुरुष के बात करें तो वो 65 के आसपस नंबर लिके आ रहे हैं तो वो भी फिजिकल स्टाट कर दें OBC के अंदर आपके जो हैं पिसली बार 67.45 पे फिजिकल के लिए बुलाए गया था 73 पे आपका फाइनल सेलेक्शन हुआ है तो आप तो 65 फे OBC में वो भी फिजिकल स्टाट कर दें अगर बात करें हम तो 56.89 को बुलाए गया पिसली बार और 66.63 पाइंट 43 पे फाइनल सेलेक्शन हो गया वो जिनका नंबर 56 आ रहे हैं 55 नंबर आ रहे हैं फिजिकल स्टाट कर दें बहुत फास्ट जल्देली बोल रहे हैं कि हमेरे नंबर भी तो बढ़ेंगे हैं जी जहां पच्पन नंबर हैं और अगर किसी के नौर्ल में पांच नंबर बढ़ गए तो उसका साथ होगा पता चला साथ पे उसको फिजिकल के लिए को ला गया अब आठ दिन बचे वो क्या करेंगा वो फिजिकल बुले का यार रेन देता हम चला गया चांस मेरे आस से और अगर न 49 नंबर के आसपास जिनका था 49 वालों को फिजिकल के लिए बुलाए गया था और पच्पन नंबर में भाइनल सेलेक्शन हो गया है तो यदि आपके 48-45 के आसपारता 59 नंबर एस्टीम आ रहे हैं तो फिजिकल स्टार्ट करने का बेनिफिट से आप बता रहा है बताया कि स सवास्त में सुधार होगा हेल्थ बनेगी आपकी तो उसमें कोई नुकसान नहीं होना आपका फिजिकल से बहुत अच्छा डेवलोमेंट होता है आपका शारीरिक और मांसिक दून तरह से हम स्वास्त होते हैं यदि हमने कोई परिक्षा की त्यारी की हम पहले फिजिकल के अपने पहले रिटान एक्जाम की क्लासेस में बेठे हैं हमें रिटान एक्जाम दी उसके बाद हमारे सम्मान जनेक नंबर हैं पिछले वर्ष की 2017 के आसपास आपके नंबर यदि आ रहे हैं तो फिजिकल स्टार्ट करने में आप कुछ नहीं जाएगा यदि आप घर पर ब दिक्टा के और जहां तक मेरा मानना है कि यह नॉर्मलाजेशन के प्रक्रिया फिजिकल के पहले हो जाती है तो आपकी जो भी नंबर उसमें जो नंबर पिछले वर्ष से 2017 में थे उसके आसपास यदि आपके आ रहे हैं फाइनल कट आफ की बात नहीं कर रहा हूं मैं आप डिले हो गए आपने लेट स्टाइट के और उनको जल्दी ही किसी तरह से फिजिकल लेना हुआ तो फिर आप जो है इस प्रक्रिक्विता से भार हो जाएंगे को कि मैंने कहा ना कि 2017 के पहले पहले 2017 तक जो बच्चों में स्ट्राइं थी ती स्ट्रॉंग दे अब नहीं है पहले 2012-1314 तक तो डिरेक्टली भी बच्चा दोड़ने गया और फास हो गया होगा लेकिन अब तो बिना प्रेक्टिस के संभाव नहीं है इसलिए प्रेक्टिस करें और अच्छे से करें और हमने आप गल्स के लिए भी कटॉफ हमने बनाया गल्स का कटॉफ की जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे गल्स महां से देख लें गल्स के लिए हो सकता है गल्स के लिए फाइनल कटाफ हो 17 तारिक के बाद बनाएंगे अब अन्त में कहना चाहूंगा कि आपको यदि फिजिकल की त्यारी करना है तो हमारे यदि आप नहीं आप आ रहा है किसी कोश कंडर नहीं जाते हैं किसे अकेडमी पर नहीं जाते हैं तो स्वैंबी उन एक्सरसाइस को देख के आप अपना आपका बैस त्यार कर सकतो बैसिक त्यार हो गया आपका उसके बाद महेने पंदरा दिन भी कहीं दोड लगाएंगे प्रेक्टिस करेंगे तो आपका सेलेक्शन हो जाएगा मिलते हैं अगले वीडियो में हम एक उचिजा बताइए देखे दोस्तों आगावी बहुत सारी व्यमुक्य मंत्री महदे ने भी गोशना की है चब्वी जनवरी पे के एक लाख शाष की नियुक्तियां की जाएगी और देखे दोजार तेविस चुनावी वर्ष है तो ये नियुक्तियां जरूर एक लाख नहीं माने तो पचास साट अजार भरती तो मद्यप्रदेश आशन करेगा ही करेगा पटवारी करेगा फोरेसगाट करेगा सबस्पेक्टर करेगा तो एक फरवरी से कल से हमारे हैं स नोटिफीकेशन आने का इन्तजार ना करें जो लोग नोटिफीकेशन आने का इन्तजार करते हैं वो लोग केवल एक चांस ले रहे हैं और ऐसा चांस कभी सफल नहीं होता तो कल से हमारे बैचे शुरू हो र série है तो आप जल से जल एडिमिशल ले एक बेच हमारे है एक त उन पर वहाँ सर से संपर कर सकते हैं आपके स्क्रीन पर एक नंबर भी प्रदर्शीत हो रहा होगा उस पर फोन लगा के सर से बात कर ले और अपनी सफलता को अंतिम लक्ष तक पहुचाएं जे हिन जे भारत